मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सीएमआर में कानून व्यवस्था की समीक्षा की। इस दौरान सीएम ने अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए कि महिला और बालिका सहित समाज के कमजोर वर्गों के खिलाफ होने वाले अपराधों में पुलिस पूरी तत्परता और संवेदनशीलता से कार्रवाई करे। बैठक में मुख्यमंत्री ने कानून व्यवस्था, महिलाओं से वंचित अपराधों, संगठित अपराधों, मादक पदार्थों की तस्करी रोकने, माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई तेज करने जैसे विषयों पर गहन समीक्षा की। मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा कि महिलाओं के संबंधित अपराधों के लिए प्रदेश के सभी इकतालीस पुलिस जिलों में गठित special investigation unit for crime against women का असर है कि दुष्कर्म और पॉक्सो केसेस की तफ्तीश में लगने वाले समय में उल्लेखनीय कमी दर्ज की गई है। पहले जहां इन अपराधों के अनुसंधान में पुलिस को औसत रूप से दो सौ अठहत्तर दिन का समय लगता था, तो वहीं यूनिट के गठन और मॉनिटरिंग के कारण इस समय में 40 प्रतिशत तक कमी आई है। गहलोत ने ये निर्देश दिए कि राज्य सरकार ने जिस प्रकार से थानों में हर फरियादी की एफआईआर अनिवार्य रूप से दर्ज करने की व्यवस्था की है, उसी प्रकार की ये व्यवस्थाएं सभी राज्यों में करने के लिए केंद्रीय गृह मंत्रालय को पत्र लिखा जाए। साथ ही में डूंगरपुर और उदयपुर जिले के खिरवाड़ा में बीते दिनों हुए घटनाक्रम से संबंधित सभी पहलुओं की जांच के लिए गृह विभाग के शासन सचिव एन एल मीना को नियुक्त अब किया है। मुख्यमंत्री ने अलवर के थाना गाजी में हुए बलात्कार प्रकरण में पुलिस के द्वारा की गई तफ्तीश की सराहना की। बैठक में मुख्य सचिव राजीव स्वरूप, पुलिस महानिदेशक भूपेंद्र सिंह, पुलिस महानिदेशक अपराध एम एल लाठर सहित अन्य अधिकारी उपस्थित रहे। सुप्रीम कोर्ट में Rajasthan सरकार की एसएलपी पर सुनवाई हुई, जहां आपको बता दें कि Jaipur, जोधपुर और कोटा के नगर निगम चुनाव से जुड़ा ये पूरा मामला रहा। राज्य चुनाव आयोग को एक सप्ताह में चुनाव कार्यक्रम नोटिफाई करने के आदेश यहां पर दिए हैं और 40 दिन से अधिक समय लगने पर हाईकोर्ट जाने की भी छूट दी है। आपको बता दें कि justice A M Khanwilkar, justice Dinesh Maheshwari और जस्टिस संजीव खन्ना की बेंच में सुनवाई आज यहां पर हुई। रहा Rajasthan सरकार के एसएलपी पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी जल्द कर सकता है राज्य चुनाव आयोग का कार्यक्रम घोषित। और आपको बता दें कि तीन बार पहले भी समय सीमा इसकी बढ़ाई गई है। और आपको बता दें कि यहाँ पर राज्य चुनाव आयोग को निर्देश दिए गए हैं। जिस प्रकार से पूरा मसला ये गरमाया था, सुप्रीम कोर्ट में Rajasthan सरकार के एसएलपी पर सुनवाई हुई है और 40 दिन से अधिक समय लगने पर हाईकोर्ट जाने की छूट अब दी है सुप्रीम कोर्ट ने। एक सप्ताह में चुनाव कार्यक्रम को नोटिफाई करने के साथ ही में आदेश दिए हैं, तो राज्य सरकार को यहां पर आदेशित किया है, राज्य चुनाव आयोग को निर्देश दिए हैं।
चलिए इसी खबर पर अधिक बातचीत के लिए वरिष्ठ संवाददाता नीरज मेहरा फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नीरज, जिस प्रकार से ये मसला गरमाया था, अब सुनवाई हुई है एसएलपी पर और जिस प्रकार से आगे नोटिफाई करने के आदेश दे दिए हैं चुनावी कार्यक्रम में, आप किस तरीके से देखते हैं इस पूरे प्रकरण को?
देखिए ज्योति, सुप्रीम कोर्ट ने Rajasthan सरकार को किसी भी तरह की राहत नहीं दी है और सबसे बड़ी बात यह है कि साहब कहा है कि जिस तरह से पंचायत चुनाव कराए गए हैं हाल ही में Rajasthan में और जब बिहार में विधानसभा चुनाव हो सकते हैं तो Rajasthan में Jaipur, जोधपुर, कोटा से छह निगम के चुनाव होने में क्या परेशानी है?
जी, जी।
हालांकि सरकार का कहना था कि जिस तरह से कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ रहा है उसके चलते फिलहाल इस पर जो है रोक लगा दी जाए, इसको आगे बढ़ा दिया जाए। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने राहत देने से साफ इनकार कर दिया है और एक सप्ताह का समय दिया, एक सप्ताह में चुनाव को जो चुनाव आयोग को जो है कार्यक्रम तय करना पड़ेगा, नोटिफिकेशन जारी करना पड़ेगा।
जी।
तो साफ सी बात है कि अब सरकार को इसकी तैयारी करनी पड़ेगी।
जी।
हालांकि सर, कोर्ट ने यह भी कहा है कि आप चाहें तो हाईकोर्ट जा सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि अब सरकार हाईकोर्ट जाएगी, क्योंकि सरकार पहले से ही दो तीन बार इसका जो है चुनाव की तारीख बढ़ा चुकी है।
जी।
ऐसे में अब लगता है सुप्रीम कोर्ट से जब राहत नहीं मिलेगी तो चुनाव तय समय पर ही होंगे और इसके लिए जल्दी ही एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। जयती।
जी नीरज जी, बहुत धन्यवाद तमाम बातचीत के लिए।